दोस्तों, आज मैं आया हूँ एक किसान के पास जो बहुत ही मेहनती और बहुत ही अच्छा खेती करता है। ये मिर्ची का खेती लगातार करता है दोस्तों और बढ़िया खेती करता है। लेकिन पिछले साल इनको अच्छा पैसा मिला नहीं, इस साल पता नहीं क्या होगा, लेकिन खेती बहुत अच्छा करता है। ठीक है दोस्तों, चलिए इनसे बात करते हैं दोस्तों। हाँ भाई साहब, आपका क्या नाम है?
हमारा नाम है अनिल कुमार महतो।
जी। और सर, ये आप मिर्ची का खेती कब से करते हैं?
ये हम 2017-18 से कर रहे हैं।
ओ, 2017-18 से कर रहे हैं।
हाँ।
तो लगातार इसमें पैसा मुनाफा होता है आपको?
उन्नीस में हुआ था लेकिन बीस में तो हुआ नहीं।
वो उन्नीस में अच्छा हुआ था ना?
उन्नीस में हुआ था।
अच्छा पैसा, ये बीस में लॉकडाउन में बेकार हो गया।
हाँ उसमें बेकार हो गया।
पूंजी तो आया होगा, पूंजी से कुछ फ़ायदा कुछ नहीं हुआ था,
नहीं कुछ नहीं हुआ था। बीस में बिल्कुल जो है कुछ उठा ही नहीं बिल्कुल।
कुछ भी नहीं उठा था।
नहीं हमारा मजदूरी भी नहीं उठा।
वो मतलब आप मिर्ची उठाए नहीं, निकाले ही नहीं, वो बिका ही नहीं तो निकालेंगे कैसे?
नहीं बिल्कुल नहीं। अगर एक दो बार उठाए भी तो उसको फेंकना पड़ा।
फेंकना पड़ा है ना, मतलब पूरा बर्बादी हो गया है ना।
वो बिका नहीं। हाँ बेकार हो गया।
फिर इस साल रोपे हैं, इसमें कितना खर्चा आता है
इसमें आ जाता है लमसम बीघा में बीस या तीस पैंतीस का आसपास आ जाता है।
बीघा में?
हाँ और रोपने से हाँ रोपने से उसको तोड़ने तक का खर्चा तीस पैंतीस हज़ार आ जाता है।
तीस पैंतीस हजार रुपया ओ आ जाता है।
हाँ।
और अगर अच्छा पैसा मिले तो इसमें कितना पैसा आता है?
अच्छा पैसा अगर मिल जाए रेट अगर तीस चालीस पैंतीस के आसपास तो बीघा में जो है डेढ़ लाख से ऊपर ही होगा।
हाँ, डेढ़ लाख से भी ऊपर ही होगा ना।
हाँ अगर
और अभी तो रेट अच्छा है, कितना रेट है अभी?
इस बार तो ये सिर्फ़ खर्च भी उठने लायक नहीं है दस रुपया बारह रुपया है।
नहीं, कल तो सोलह रुपया था,
नहीं आज बारह है इसे सोलह चौदह पंद्रह चल रहा है।
आज बारह तेरह, आज बताया वो लोग कि बारह तेरह में बिका है।
हाँ बारह तेरह बिका है तो इसमें जो है फिर टेंपू भाड़ा है मजदूर लेगा तो वही है छः सात रुपया आएगा।
हम्म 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 ओ ऐसे ही छः सात रुपया अपना घर पे आएगा किलो, किलो के हिसाब से छः सात रुपया आ जाएगा।
हाँ। हाँ छः सात रुपया आएगा। तो अगर दो तीन बार अगर टूटा तो सिर्फ़ खर्च उठेगा।
ओ
अगर कुछ बीस से ऊपर हो जाता है तो फ़ायदा होगा।
फायदा होगा, बीस से ऊपर होगा तो फायदा होगा,
हाँ। हाँ बीस से ऊपर होता है तो फ़ायदा होगा अगर यही रेट रहा तो सिर्फ़ खर्चा निकलेगा।
खर्चा निकलेगा बारह तेरह ऐसे।
बस हाँ ऐसे ही।
कल सोलह, आज तेरह, आज तेरह रुपया बताया ऐसा, तो इसमें खर्चा ही निकलता है ना।
हाँ सिर्फ़ खर्चा निकलेगा। हाँ।
तो अच्छा, एक चीज़ बताइए, अगर कोई ये मिर्ची का खेती करना चाहे, अभी तो लॉकडाउन में ऐसा हो रहा है, लेकिन आमदनी तो बहुत अच्छा है, हम लोग भी करते हैं खेती, तो इसमें तो डबल तीन डबल फ़ायदा आ जाता है तीन महीना में।
हाँ। हाँ।
हाँ, इसमें अच्छा आता है, लेकिन लॉकडाउन के लिए नहीं आता है।
अगर
लेकिन आप एक चीज़ बताइए, आप इतना बढ़िया खेती कैसे करते हैं, कैसे क्या क्या डालते हैं, ये थोड़ा बताइए किसान भाई को, अगर कोई करना चाहे तो उनके लिए अच्छा हो जानकारी।
इसमें तो शुरू में जैसे बीज ला के गिराना होता है लमसम नवंबर दिसंबर में।
जी, थोड़ा ज़ोर से बोलिए सर।
नवंबर दिसंबर नवंबर दिसंबर में बीज ला के गिराना होता है।
हाँ,
उसके बाद हम लोग आलू ही आलू खूनते हैं, उसके बाद इसको लगाते हैं।
वो आलू रोपते हैं सबसे पहले।
हाँ, आलू रोपने के बाद उसको खून लेते हैं, उसके बाद इसको लगाते हैं।
ओ मिर्ची।
हाँ, तो बीज जो है रोपने से दो महीना ढाई महीना पहले गिराना होता है।
अच्छा, दो ढाई महीना पहले गिराना होता है अगस्त के लिए।
हाँ, जिसे आगात के लिए। अगर अभी जो अभी जो लगाएगा तो एक महीना बेचारा तैयार हो जाएगा, गर्मी आ जाता है।
ये वो गर्मी में, ठंडी में जो बिच्चा थोड़ा देरी से तैयार होता है ना,
हाँ, ठंडी में थोड़ा पहले गिराना होता है।
गिराना होता है।
उसके बाद इसको रोपना है, पानी पटा के रोपते हैं। रोपने के बाद जो भी जितना खाद देना है, जितना जितना उसमें डालेगा उतना होगा।
हाँ, ओ तो इसमें क्या खाद डालते हैं और क्या पोटास डालते हैं, क्या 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 डालते हैं इसमें?
इसमें तो ज़्यादातर अभी तो एन पी के दे दिए हैं।
एम पी के दिए हैं।
हाँ, अगर अच्छा रेट होता, अगर बाज़ार खुला होता तो इसमें खली देते।
और खली भी देते हैं ज़मीन में,
हाँ हाँ, ज़मीन में माने इसको मिट्टी चढ़ाने में।
वो मिट्टी चढ़ाने में खली फिर देते हैं,
हाँ, उसमें सल्फेट, पोटास, जिंक, जैम जो भी होता है वो सब देते, खली देते, थोड़ा अच्छा मात्रा में देते, इसमें जैम सब देते।
वो देते हैं। हाँ,
लेकिन इस बार तो ये लगता नहीं है कि खर्चा कुछ उठेगा, इसलिए कम खर्चा सिर्फ एन पी के दे करके लगा दिए हैं।
रोप दिए ना।
और वो जिंक जैम जो होता है, जो भी उसका जो है प्रोटीन पुराने का, वो सब कम दिए हैं, दिए ही नहीं है, नहीं दिए हैं।
हाँ हाँ, वो सब नहीं दिए हैं ना। ओ तो मिर्ची फिर भी अच्छा है, ऐसा नहीं है कि बुरा है, ऐसा नहीं है, फूल फल बढ़िया है, ऐसा दिक्कत की बात नहीं है ज़्यादा। आज मिर्ची उठा रहे हैं, रेट मालूम किए? आज मिर्ची उठा रहे हैं,
हाँ, बारह टका आज है, बारह रुपये है आज।
आज बारह रुपया है। ओ, टेंपो वाला से पूछे तो तेरह रुपया बताया।
वो तो खेरिया बाज़ार का मनमर्जी रेट है, अगर बारह की जगह पे दस भी लगाएगा देना होगा, कि आगे कहीं खुला नहीं है।
हाँ वो, हाँ, और खेड़िया हटिया का जो रेट है वो सुबह होता है कुछ, शाम में होता है कुछ, हर
हाँ, अगर हम मिर्ची लेकर गए, अगर उसको लगाना हुआ आठ रुपया, अगर छः रुपये में लगाना हुआ तो लगा देगा, और उसको वहाँ से घुरा करके हम कहीं ले जा नहीं सकते हैं।
हाँ, ओ ले जा नहीं सकते हैं।
उसको जो भी उसका मन में आया लगा दिया, उसको देना होगा।
नहीं तो कई गद्दी वाला है ना,
तो दस गो गद्दी वाला है तो दस सब मीटिंग किया हुआ है, इतना से ऊपर नहीं लगाना है।
एक ही रेट लगा था, इतना से ऊपर नहीं लगाना।
नहीं, उन्नीस उन्नीस में जो रेट लगा मिला था तो उस उस उन्नीस में जो है कटिहार भी खुला था, तो कटिहार खुला था, अगर ये रेट गिराया खेरिया वाला तो कटिहार भेज दिए, अगर कटिहार में दो रुपया कम किया खेरिया भेज दिए।
नहीं, रेट तो चढ़ाता है। हाँ, ओ कटिहार भी खुला, कटिहार भेज दिया। हाँ, ओ
तो उस समय में रेट अच्छा मिला था। अभी तो कटिहार पूरी तरह बाज़ार शहरी इलाका है, वो तो बंद है।
हाँ, वो बंद है पूरा, अभी तो लॉक बंद है।
अब सिर्फ खेरिया खुला है, ये जो लगा दे उसको देना होता है। बारह लगा दे, सोलह लगा दे, चौदह लगा दे, दस लगा दे, उसको देना ही है।
ओ हाँ, और वहाँ पे भी वो व्यापारी के ऊपर रेट लगता है, जैसे व्यापारी आता है वैसा रेट लगाता है ना।
उसका अगर माल का कुछ कमी हो गया, कोई गाड़ी खोलना है तो थोड़ा दो टका चढ़ा दिया।
हाँ। चढ़ा दिया।
अगर माल पूरा हो गया, वही बारह रुपये के मिर्चाई को जो कमी होगा तो चौदह लगा देगा।
हाँ।
अगर उसका माल पुड़ गया तो वही बारह का आठ लगा देगा, दस लगा देगा, ग्यारह लगा देगा।
नहीं, वहाँ तो सौ के हिसाब से ट्रक लगता है, एक आध दिन में एक आध सौ ट्रक माल सप्लाई होता है।
वो लगता है फिर आमदनी भी तो वहाँ ज़्यादा है और कहीं बाज़ार नहीं है दूसरा उसके टक्कर में।
हाँ। हाँ हाँ, ये खिड़िया के टक्कर में और कोई मार्केट है ही नहीं।
हाँ, उसका टक्कर में कोई है नहीं। कटिहार अगर सेल लेता था तो उसमें ज़्यादा रेट मिलता था, लेकिन अब कटिहार तो बंद हो गया, सिर्फ खेरिया है।
हाँ। वो बंद हो गया।
उसको जितना माल चाहिए हो गया तो वो जानता है कि हम बारह रुपये भी लगाएंगे तो आदमी आएगा तो हमको देगा, किसान जाएगा कहाँ, और तो बाज़ार है नहीं।
हाँ हाँ। हाँ। तो ठीक है भाई साहब, आप जो वो रेट तो जो है वो मिलेगा, लेकिन इस बार आप मिर्ची दो भरोसा में किए हैं, होगा कि नहीं होगा, जो होगा ऐसे रोपे हैं, मन से नहीं किए ना।
हाँ, इस बार मन से नहीं किए हैं कि हमको करना है और जितना खर्चा करेंगे उतना अच्छा आमदनी होगा, फसल होगा, उतना पैसा होगा, ये उम्मीद से नहीं किए हैं।
हाँ। ऐसा उम्मीद से नहीं किए हैं।
बस इतना किए हैं कि लगा देते हैं, जो होना होगा होगा, और थोड़ा बहुत कम में शॉर्टकट खर्चा करके ही इसको छोड़ दिए।
हाँ। अपना रोप दिया ना।
एक पिछला साल तो कुछ उठा ही नहीं था, तो उसका डर इस बार लगा हुआ था।
हाँ। इसीलिए जैसे तैसे, लेकिन कल बात कर रहा था, वहाँ चौक में बैठे थे तो ऐसा बात कर रहा था जैसे कि रेट आज के डेट में तीस रुपया तक जाएगा, ऐसा बोल रहा था लोग, लेकिन आज पता लगा कि तेरह रुपया बिका।
हाँ, जैसे तैसे। ये लॉकडाउन जब तक रहेगा तब तक रेट नहीं मिलेगा।
हाँ, लॉकडाउन में ही बर्बादी है पूरा, है ना।
हाँ, अगर लॉकडाउन नहीं होता तो अभी मिर्ची जो है पैंतीस से ऊपर होता अभी इस समय में, लेकिन लॉकडाउन के कारण से ये मिर्चाई दस रुपये बारह रुपये है।
हम्म। दस बारह रुपया है ना।
हाँ, यही चीज़ है।
ठीक है भाई साहब, आप जो ये जानकारी दिए इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों, ये जो है किसान बहुत मेहनती किसान है और बहुत मेहनत से जो भी खेती करता है बहुत मेहनत से करता है और अच्छा खेती करता है, लेकिन ये लॉकडाउन की वजह से इनको बराबर पैसा नहीं मिल पाता, लेकिन फिर भी ये लगा हुआ है। और दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया दोस्तों।